जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों। अभी जैसा कि आप देख रहे होंगे अमरजीत सर भी हमारे साथ हैं, मैं अमित सर भी। तो BSSC इंटर स्तरीय सावधान, युद्ध की बिगुल बज चुकी है, बस बारी आपकी है। अब सवाल उठता है कि युद्ध की बिगुल कैसे बजी है। तो देखिए, एक से डेढ़ महीने के दौरान आपके इलेक्शन जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और जैसा कि हम लोग को मालूम है, हमारे यहाँ की जो अभी वैकेंसी बन चुकी है, इलेक्शन बेस्ड वैकेंसी बन चुकी है, तो एक डेढ़ महीने में जो इलेक्शन ख़त्म होंगे फिर बिहार विधानसभा की इलेक्शन आएगी और उस ड्यूरेशन में आपके जितने भी बिहार में फंसे हुए एग्जामिनेशन है वो सारे के सारे जो है ना वो क्लियर हो जाएंगे। अब इन एग्जामिनेशन में आप खास करके जानते हैं कि मैथ और रीजनिंग का कितना अहम रोल है। तो अभी हम लोग जो है ना वो सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, मैथ, रीजनिंग, साइंस, ये तीन सेशन आपके स्टार्ट होंगे। वेडनेसडे से मैथ के सेशन तो आपकी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और वेडनेसडे से आपकी रीजनिंग की सेशन भी स्टार्ट हो जाएगी, जिसकी टाइमिंग पाँच बजकर के पंद्रह मिनट पे मैं एग्जैक्ट लाइव आ जाऊंगा और पर डे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस। अब सवाल उठता है कि सर ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो आप दोगे ये कैसे होंगे? तो आपने देखा होगा प्यारे बच्चों, जब आप बना रहे हो तो लॉकडाउन के पहले का रीजनिंग और लॉकडाउन के बाद का रीजनिंग जो एसएससी लेवल का आया है उसमें काफ़ी मॉडरेट हुआ है क्वेश्चन, यानी नेक्स्ट लेवल की रीजनिंग आ गई है। तो हम लोग बिल्कुल नए पैटर्न को बेस बनाकर हम लोग पुराने पैटर्न से कुछ कॉन्सेप्ट लेंगे, नए पैटर्न के कॉन्सेप्ट को मिक्स करेंगे और उससे बेस बना करके हम लोग जो सेशन करेंगे एग्जाम तक कंटिन्यू सेशन करेंगे और सेशन के माध्यम से मैं जितने भी अच्छे प्रश्न हैं जो पूछे गए हैं या जो पूछे जाने की संभावना बन रही है, जिस तरीके से मुड़ाव आया है रीजनिंग के सेक्टर में, मैं वो सारी बातें आपके साथ धीरे धीरे करके डिस्कस करूंगा अपने सेशन के दौरान। तो प्रत्येक दिन 25 क्वेश्चन सेशन में होंगे। उस 25 क्वेश्चन में हम लोग कुछ क्वेश्चन बहुत ही अच्छे देखने वाले हैं, कुछ क्वेश्चन देखने वाले हैं जो बिल्कुल आपके कलम को, आपके दिमाग को रोक देगा और वहां से हम लोग कैसे निकलेंगे हम लोग इस चीज को समझेंगे। क्योंकि देखिए एग्जामिनेशन जब आती है तो हर बार क्या होता है कि हम लोग प्रीवियस पेपर ही कवर करके जाते हैं, लेकिन एग्जाम में 15 से 20 परसेंट क्वेश्चन जो होते हैं वो हमेशा नेक्स्ट लेवल को जंप करते हैं और उसी नेक्स्ट लेवल वाले क्वेश्चन में समस्या आती है। तो हम लोग क्यों ना सेशन के दौरान ही अपने रेंज को थोड़ा अधिक बढ़ा लें। हम लोग प्रत्येक दिन ऐसे क्वेश्चनों का, कुछ क्वेश्चनों का संग्रह करेंगे, कुछ क्वेश्चनों का ऐसा सामना करेंगे जो बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल हो और नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चन हो, ताकि वहां पे अपना लेवल अगर वो बढ़ाता है एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सेटर तो खासी दिक्कत आने वाली नहीं है। और जैसा कि platform के साथ आपकी कनेक्टिविटी जब जुड़ती है तो यहाँ क्वालिटी प्लस क्वांटिटी, ये दो चीज़ की बात जो आती है बच्चों के सामने निखर करके आती है। तो बुधवार से हम लोग बिल्कुल कंटिन्यू सेशन स्टार्ट कर रहे हैं, यानी तीन अप्रैल, तीन अप्रैल से बिल्कुल मिस मत करोगे सेशन को।
आप जब शुरुआत में जुड़ोगे तो आप पढ़ाने का अंदाज, सिखाने का अंदाज, तो ऐसे मैं बता दूं पढ़ाऊंगा तो मैं नहीं, बिल्कुल सिखाऊंगा। रीजनिंग पढ़ने पढ़ाने की वस्तु नहीं है, रीजनिंग सीखने और सिखाने की वस्तु है। यानी हम लोग बिल्कुल वैदिक रीजनिंग की ओर मुख करेंगे। वैदिक रीजनिंग क्या होता है, जब आप कंटिन्यूटी बनाओगे तो धीरे धीरे समझ जाओगे कि जनरल रीजनिंग और वैदिक रीजनिंग में अंतर क्या है। ठीक है, अब अमरजीत सर भी मुखातिब होना चाह रहे हैं, तो अमरजीत सर से बात कीजिए।
सर का बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे साथियों, आज बात मैं बिहार एसएससी इंटर स्तरीय एग्जामिनेशन की कर रहा हूँ। तो बिहार एसएससी इंटर स्तरीय इंटर स्तरीय एग्जामिनेशन में मैथ्स, रीजनिंग और साइंस, अगर इन तीन सब्जेक्ट को मिला दिया जाए तो आपके एग्जामिनेशन में रिजल्ट का सूत्रधार यही है। हालांकि इसके अलावे आर्ट्स पेपर भी है, लेकिन मैथ्स, रीजनिंग और साइंस आपके लिए रिजल्ट का सूत्रधार है। अगर आप चाहो चाहो क्या, बहुतों बच्चों ने, हजारों बच्चों ने ऐसा किया है, मैथ्स और रीजनिंग में हंड्रेड परसेंट स्कोर किया है। आप भी कर सकते हो, लेकिन उसके लिए जैसा कि सर ने बताया कि क्या आ गया है और क्या आ सकता है, दोनों पर विचार करना होगा। उसी प्रकार से मैथ्स में भी आप 100 परसेंट स्कोर कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको इजी, मॉडरेट के साथ अच्छे लेवल के क्वेश्चन को भी करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे 25 क्वेश्चन है और 25 में अगर आप 20 क्वेश्चन कर ले रहे हो और आपको लग रहा है कि मेरी तैयारी बहुत अच्छा है, तब आप भ्रम में हो, क्योंकि 25 में 20 क्वेश्चन सिर्फ आप नहीं, ऑल ओवर इंडिया करेगा। तो क्या ऑल ओवर इंडिया का रिजल्ट हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। रिजल्ट उनका होगा जो 25 में 20 क्वेश्चन तो करेंगे ही, और वो जो पांच क्वेश्चन बचा हुआ है उसमें भी जो सेंधमारी करेगा, यानी बचे हुए पांच क्वेश्चन में भी तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन आपको करना होगा। और यदि आपने तैयारी बहुत अच्छा किया है तो 25 में 25 भी आप कर पाएंगे। तो हम लोगों का लक्ष्य है कि आपको 25 में 25, 50 में 50, खासतौर पर मैथ्स और रीजनिंग में आपको 100 परसेंट स्कोर कैसे प्राप्त करवाया जाए, कैसे आपको 100 परसेंट स्कोर की ओर ले जाया जाए, इसका पुरजोर हम लोग प्रयास करेंगे। हम लोग बैठ करके अपने से रात में आप लोगों के लिए क्वेश्चन अरेंज करते हैं और एकदम अपडेटेड क्वेश्चन, और जैसा कि सर ने कहा जो पहले भी क्वेश्चन पूछ चुका है, अगर उसमें से भी कुछ अच्छे क्वेश्चन हैं, कुछ अच्छे कंसेप्ट बनते हैं जिनके पुनरावृत्ति की संभावना मैक्सिमम होती है, हम उस क्वेश्चन को भी लेकर यहाँ आएंगे और आपकी सेवा की जाएगी। सेवा का प्रोसेस ये होगा कि सप्ताह के पांच दिन हम आपको मिक्स क्वेश्चन कराएंगे और एक दिन सैटरडे को कोई एक चैप्टर।
उसी दिन स्टार्ट होगा और उसी दिन फिनिश हो जाएगा। ये आपकी सेवा रहेगी और संडे को कंप्लीट रूप से छुट्टी रहेगा, जिससे कि आप लोग भी सप्ताह के पाँच छह दिन में जो पढ़े होंगे उसको आप रिवीजन कर लेंगे और एक दिन आपका माइंड रेस्ट भी रहना जरूरी है। दूसरी चीज मेरे दोस्त, अभी आप देख रहे हो कि मैथ्स का सीरीज हमने स्टार्ट कर दिया है। भारत का नंबर वन मैथ्स अभ्यास जो चल रहा है, ये मेरे दोस्त कोई और नहीं आपके एग्जामिनेशन के लिए। अब आप कहोगे सर भारत के नंबर वन मैथ्स अभ्यास में आप एडवांस भी ले रहे हो तो बिहार एसएससी में एडवांस तो आता नहीं है। तो मेरे दोस्त वो भारत का नंबर वन मैथ्स अभ्यास ऑल एग्जामिनेशन के लिए है, जिसमें आप देखोगे कि शुरू के जो 25 क्वेश्चन हैं वो आपके एग्जामिनेशन पर आधारित है, क्योंकि पूरा नंबर सिस्टम, पूरा अर्थमेटिक और मेंसुरेशन ये आपके बिहार एसएससी के SYLLABUS में है और बाकी जो है मेरे दोस्त वो और एग्जामिनेशन को भी कवर कर रहा है। तो आप सब लोग जुड़िए हम लोगों के साथ। आ, शाम में पांच बज के पंद्रह मिनट सर का सेशन स्टार्ट होगा, रीजनिंग का सेशन तीन अप्रैल से पांच पंद्रह से। उसी तरह से छह पंद्रह में साइंस का सीरीज होगा और साढ़े सात बजे रात में डेली आपका मैथ्स होगा। और इसका PDF platform by navin kumar singh Telegram पर मिलेगा। और साइंस भी स्टार्ट हो जाएगा, जैसे ही साइंस वाले सर आते हैं तो एक दिन साइंस का भी इंफॉर्मेशन आप लोग को दे दिया जाएगा, ठीक है। बाकी आप जानते हो कि विकास सर आपके लिए हमेशा तैयार ही रहते हैं, उनका जो अपना एक आपके लिए कंटिन्यूटी मेहनत है वो मेरे दोस्त जारी रहता है। हर क्षेत्र से platform by navin kumar singh आपकी सेवा में हाजिर था, है और हाजिर रहेगा। दूसरी चीज, आपका विश्वास और हम लोग का आपके प्रति समर्पण और आप लोगों का हम लोगों के प्रति समर्पण अगर बना रहा तो निश्चित तौर पर आप सिलेक्शन की ओर बढ़ेंगे मेरे साथी। तो मिलेंगे हम लोग अपने <laughs> सेशन के साथ। बाकी आप लोग अपना सुझाव अगर कुछ देना चाहें तो कमेंट में जरूर लिखेंगे। मैं चाहूंगा कि लास्ट में सर कुछ कहना चाहें।
अक्सर जब मैं क्लासेस लेता हूँ तो बच्चों की समस्या होती है सर सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन नहीं बनते, सर लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन फंस जाते हैं। भाई मेरे, बंधु मेरे, सखा मेरे, आप इस सेशन को कर कर देख लो, आप कंटिन्यूटी सेशन में रखो, मैं गारंटी कहता हूँ एक महीना के अंदर, मात्र एक महीना के अंदर कैसा भी सिटिंग हो, कैसा भी लॉजिकल रीजनिंग का प्रश्न हो, आप उससे पार पा जाओगे। यानी बिल्कुल वो आपको पानी की तरह लगने लगेगा। आपको बिल्कुल क्वेश्चन देखोगे और हाथ में जो होती है ना खुजली होने लगी, पहले छोड़ो पहले सिटिंग बना लो, पहले छोड़ो पहले लॉजिकल रीजनिंग बना लो। मैं वैसी स्थिति क्रिएट कर दूंगा, क्योंकि सारा चीज बाबू कॉन्सेप्ट का होता है। सारा गेम रीजनिंग में कॉन्सेप्ट का गेम होता है, कोई भी रटने रटाने वाली वस्तु नहीं है। कॉन्सेप्ट की बात हम लोग करेंगे और कॉन्सेप्ट के माध्यम से हम लोग यहाँ तक कवर करेंगे कि और इस कॉन्सेप्ट को अगर बढ़ाया जाए तो नेक्स्ट लेवल क्या होगा, जिससे आप सिर्फ रीजनिंग को समझोगे नहीं, सीखोगे। और एक बार किसी चीज को जब आप सीख लेते हो ना, तो फिर तो भैया जितना आप उसको मथोगे उतना क्रीम बाहर आएगा, उतनी अच्छी क्वालिटी की क्रीम बाहर आएगी। तो हम लोग बस सेशन को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैथ की सेशन आपकी ऑन हो चुकी है, तीन अप्रैल से आपकी रीजनिंग की सेशन भी ऑन हो जाएगी। समय नोट कर लीजिए, पाँच बजकर के पंद्रह मिनट पे मैं लाइव आ जाऊंगा। जैसा कि सर ने बाबू कहा, मंडे टू फ्राइडे आपके मिक्स क्वेश्चन पच्चीस चलेंगे और सैटरडे को दो घंटे, अढ़ाई घंटे, तीन घंटे की एक सेशन चले करेगी और एक टॉपिक शुरू होगा और वो टॉपिक फिनिश हो जाएगा। ठीक है, यानी सैटरडे वाली जो सेशन होगी उसमें हम लोग काफ़ी अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट को कवर कर लेंगे। यानी एग्जाम आते आते तक मैं अपनी ओर से प्रयास करूंगा कि आपको जितना दे सकूं उतना दे दूंगा, लेकिन आपका भी बस एक ही प्रयास होना चाहिए कि सर ने जितना दिया है ना, अगर आपने उसका 80 से 90 परसेंट कैच कर लिया ना, 50 में 50 रीजनिंग कोई नहीं रोकेगा, इसकी गारंटी। चलिए बेस्ट ऑफ लक, फिर नेक्स्ट वीडियो में हमारी आपकी मुलाकात होगी। जय हिंद।